Hello everyone, welcome to our channel study central. आज का हमारा टॉपिक है vendor quality rating और vendor rating क्या होता है। यहाँ पे हम दो टर्म समझेंगे, एक vendor rating और एक vendor quality rating. सबसे पहले तो ये समझते हैं कि वेंडर क्या होता है। तो वेंडर जैसा कि आप समझते हैं विक्रेता, यानी कि जो सामान देने वाला होता है उसको हम विक्रेता बोलेंगे, यानी कि वेंडर कहा जाता है। अब वेंडर की जो सामान देता है या जो कोई भी प्रोडक्ट देता है तो उसकी क्वालिटी पर हम कितना rating देंगे। सपोज मान लीजिए आप ऑनलाइन कोई प्रोडक्ट मंगाते हैं या फिर किसी होटल में जाते हैं तो उस होटल वाले को आप फाइव स्टार में कुछ rating देते हैं, वन टू थ्री स्टार कुछ भी रेटिंग्स देते हैं एक्स वाई जेड। इसी तरीके से जिससे हम सामान लेते हैं, सपोज मान लीजिए आप कोई ऑफलाइन मार्केट में गए और वहां से आप एक टीवी लेकर आए और टीवी लाने के बाद जब आपने चलाया तो आपको बहुत अच्छा लगा, तो आप उसको फाइव स्टार rating दिए। तो अल्टीमेटली ये जो आपने फाइव स्टार rating उसको दी तो ये आपकी vendor rating कहलाएगी, ठीक, क्योंकि उस प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी थी। That means sorry vendor quality rating कहलाएगी, क्योंकि आपने उस प्रोडक्ट के लिए आपने उस वेंडर को फाइव स्टार rating दिया। That means उस क्वालिटी की, उस प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। तो इस तरीके से vendor quality rating ये समझ में आ गया होगा कि क्वालिटी रेटिंग्स यानी कि किसी भी प्रोडक्ट के वेंडर के प्रोडक्ट पे हम कितना rating देंगे, that's called a vendor quality rating. अब ये किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, यानी कि कौन कौन से बेसिस पे हम उसको rating देते हैं, यहां पे मैंने आपके पास चार पॉइंट दिए हैं। सबसे पहला पॉइंट आता है क्वालिटी वाइज, यानी कि क्या उसकी क्वालिटी है, किस तरीके से उसका प्रोडक्ट का प्रॉपर्टीज है, कैसी उसकी गुणवत्ता है। तो ये सारी चीजों पे हम अगर देंगे उसको तो किस बेसिस पे, क्वालिटी वाइज पे अपन उसको rating देंगे। दूसरा आपका आता है compare various vendor with one other. मतलब सपोज मान लीजिए आपके पास एक वेंडर है, कोई आप ऐसा हर इंसान के जिंदगी में होता है कि एक अपन पर्टिकुलर किसी दुकान से बार बार वही सामान लेते हैं। सपोज मान लीजिए वो वेंडर के पास आप जाते हैं या वो शॉप में आप जाते हैं, वो आपको हमेशा सामान ला के देता है, तो आप उससे सामान ला के देख रहे हैं, लेकिन एक समय पे आपको ऐसा लगेगा कि शायद इस जो भी प्रोडक्ट मैं ले रहा हूं इसकी प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा हाई है, तो आप किसी दूसरे वेंडर के पास जाते हैं और कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट आपका यही है कि किसी भी quality rating कैसे दिया जाएगा कि दूसरे वेंडर की प्रोडक्ट की क्वालिटी देखिए और आप अपने वेंडर के प्रोडक्ट वेंडर की क्वालिटी देखिए, जो भी आपको प्रोडक्ट मिल रहा है, तो उन दोनों की क्वालिटी में अगर फर्क आएगा तो उस बेसिस पे भी आप उस वेंडर को quality rating दे सकते हैं। That's called our second point. Third point आता है lot inspected versus lots rejected. अब देखिए लॉट्स क्या होता है। लॉट्स मतलब कि सपोज मान लीजिए आपके पास एक बिस्किट का सौ डब्बे का पैकेट है। अब उस बिस्किट बिस्किट के सौ डब्बे के पैकेट में इंस्पेक्शन होगी, अभी कंपनी से बन के आया है तो उसमें इंस्पेक्शन होगी। तो वेंडर के द्वारा किए जाने, वेंडर को क्वालिटी देने के लिए हम क्या करेंगे, उसकी इंस्पेक्शन करेंगे, क्योंकि किसी भी क्वालिटी बनने मतलब कोई भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होने के बाद उसकी इंस्पेक्शन की जाती है, आपको पता है। तो जब इंस्पेक्शन हो रहा था तो 100 प्रोडक्ट में मान लीजिए 40 प्रोडक्ट वो वेस्ट में चला जाता है, तो 40 प्रोडक्ट अगर वेस्ट में चला जाता है यानी कि उस वेंडर को क्वालिटी बहुत ज्यादा बेकार है क्योंकि 100 प्रोडक्ट में 40 प्रोडक्ट रिजेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे इस बेसिस पे भी हम उसको पॉइंट दे सकते हैं कि उसके लॉट्स कितने इंस्पेक्टेड हो रहे हैं और उसके कितने रिजेक्शन हो रहा है। तो इस बेसिस पे भी हम देंगे lots inspected versus lot rejected, कितना लॉट उसका स्वीकार हो रहा है, कितना लॉट उसका रिजेक्ट हो रहा है, इस बेसिस पर भी देंगे। सपोज मान लीजिए 100 लॉट हमने इंस्पेक्ट करता है और वो इंस्पेक्ट करने के दरमियान उसके 2-3 प्रोडक्ट बाहर हो जाते हैं, यानी कि रिजेक्ट करते हैं, तो फिर उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी रहेगी। तो इस हिसाब से भी हम उस क्वालिटी की रेटिंग दे सकते हैं वेंडर के लिए। लास्ट आता है जजिंग द प्रोसेस और लैक ऑफ इट, यानी कि जजमेंट करना उस प्रोसेस के लिए। सपोज मान लीजिए कोई आपने एक प्रोडक्ट बन रहा है तो उस प्रोडक्ट की रेटिंग आपको देनी है, यानी कि उसकी क्वालिटी की रेटिंग देनी है, तो उस प्रोडक्ट में क्या आपको कमी महसूस हो रही है उस बेसिस पर भी आप उसको रेटिंग दे सकते हैं। तो ये 3 से 4 पॉइंट थे, और भी बहुत सारे पॉइंट होते हैं, तो आप इस आधार पर vendor quality rating को आप दे सकते हैं। ये समझ में आ गया होगा कि अल्टीमेटली ये जो बातें थी ये प्रोडक्ट के क्वालिटी को लेकर थी कि उसको quality rating कितनी देनी चाहिए। सेकंड डेफिनेशन आपका है यहाँ पे vendor rating. अब vendor rating यानी कि विक्रेता को डायरेक्ट रेटिंग देना। विक्रेता से आपका संबंध कैसा है, उसकी व्यवहार आपको अच्छी नहीं लगी, आप उसको पुअर रेटिंग दे दिए, 1 स्टार दे दिए। तो इस तरीके से आपको अब वेंडर की रेटिंग देनी है। अभी तक आप उस वेंडर के जो भी प्रोडक्ट दे रहा था उस प्रोडक्ट की क्वालिटी के ऊपर आप उसको रेटिंग दे रहे थे, लेकिन vendor rating नाम से समझ में आ रहा है कि डायरेक्ट आपको विक्रेता के ऊपर ही रेटिंग देनी है। तो पहला आता है वेंडर रिलेशन, कैसा उसका रिलेशन है, उसकी बिहेवियर कैसे है, उसका नेचर कैसा है कस्टमर के प्रति, ठीक है। दूसरा है आपका प्राइसेस ऑफ प्रोडक्ट, यानी कि उस प्रोडक्ट का प्राइस कैसा है, क्या दूसरे वेंडर की अपेक्षा आपके वेंडर की प्राइस ऊपर नीचे हो रही है, या फिर वो अचानक से क्वाइट हाई कर दे रहा है, अचानक से उसकी क्वालिटी गिरा दे रहा है। तो अल्टीमेटली प्रोडक्ट की प्राइसेस पर भी निर्भर करता है उसकी रेटिंग। सपोज मान लीजिए आप एक शॉप में आज एक सामान लेने जा रहे हैं, वो सामान 10 रुपए का मिल रहा है, कल को आने वाले समय पे वही प्रोडक्ट वो 12 रुपए का देने लग गया, लेकिन बाकी जगह 10 रुपए है, तो आप उस वेंडर को बोल सकते हैं कि भाई ये दुकानदार या ये विक्रेता, ये वेंडर खराब है क्योंकि इसकी प्राइसेस प्रोडक्ट की बहुत ज्यादा है। थर्ड है आपका डिलीवरी प्रॉमिसेस। सपोज मान लीजिए आप, अधिकांश होता है कि हमको ऑर्डर देते हैं, कोई ऑर्डर देने के बाद वो बोलेगा आप परसों आ जाइए, लेकिन आपको परसों समय नहीं मिलता है और आपको अर्जेंटली रिक्वायरमेंट रहती है, तो फिर आप उसके यहाँ कभी दोबारा काम नहीं देंगे। तो अल्टीमेटली ये तीनों पॉइंट को आप समझ गए होंगे बहुत ही अच्छे से, क्योंकि हमको डायरेक्ट वेंडर की रेटिंग देनी है, ना कि उसके प्रोडक्ट पर। प्रोडक्ट पे देंगे तो क्या नाम हो जाएगा उसका, vendor quality rating. तो आई होप आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। इसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए शुक्रिया।